चोपड़ एजुक्रिशन यूटूब चनल पर मैं हरसाई चोपड़ आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ मेरे पैरी बच्चो सबसे पहले आपको 2023 की हार्दिक सुब कामनाई जिन बच्चों का MBBS में एडमिसन हो गया है वो ठीक से अपना MBBS करें और जिनका इस साल एडमिसन नहीं हो पाया है 7th मई 23 को एग्जाम है और इस एग्जाम में अपना अच्छा परफॉर्मेंस करके अच्छे मेडिकल कोलेज में एडमिसन ले मैं इस वर से यही कामना करता हूँ कि आपका इस साल अच्छा स्कोर आए और आपको अच्छी मेडिकल कोलेज में एडमिसन मिले आज इस वीडियो में हम नेक्स्ट एक्जाम के बारे में बात करेंगे NMC नेक्स्ट एक्जाम के लिए ड्राप्ट तयार कर लिया है यह ड्राप्ट कुछी दिनों में गजट में बदल जाएगा और उसके बाद में नेक्स्ट एक्जाम लाग हो जाएगा तो NMC ने एक पब्लिक नोटिस दिया है उस पब्लिक नोटिस के जरिए आपी कॉमेंट्स से ले रहे हैं यह पब्लिक से तो अगर आपका भी इस ड्राप्ट के रिगार्डिंग कोई कॉमेंट्स है तो मैं आपको इस वीडियो में नेक्स्ट एक्जाम के बारे में इस सिंपल लेंग्वेज में बता देता हूँ कि इसकी क्या-क्या कंडिसन रहेगी, कैसे-कैसे यह टेस्ट रहेगा, क्या एक्जाम रहेगी इसमें करने का मोका मिलेगा आपको MBBS करने के बाद में इंटर्शिप करने के बाद में तो next exam में कौन-कौन से candidate applicable है इसके लिए तो मैं आपको बता देता हूँ तो इसमें जो इंडिया से MBBS कर रहे हैं उन सभी candidates को ये next exam करने के बाद में उनको इंटर्शिप करने के बाद लाइसेंस मिलेगा इंडिया में practice करने का मोका मिलेगा MBBS के बाद में तो इसके लिए इसमें दो step में ये exam होगा ये next step one होगा और next step two होगा यानि की next के लिए दो exam होगे अब जो first exam होगा next one आपने MBBS complete कर दिया चार साल यानि की जो last का fourth year है सारे 17 month का है वो complete करने के बाद में आपका next one exam लगेगा ये पूरा theoretical exam होगा पहले ऐसा होता था कि आपने complete करने के बाद MBBS का साड़े चार साल का course complete करने के बाद में university exam होता था जो concerned university से exam लिया जाता था और वो concerned university से exam लेने के बाद pass होने के बाद internship किया जाता था और internship होने के बाद में license मिलता था practice के लिए लेकिन अभी ये change हो जाएगा 2023 के बाद में और 2023 सिप्टेंबर 2023 के बाद में ये लागू हो जाएगा next exam जो 2019 बैस से लागू होगा तो इसमें जो exam होगा next one का वो पूरा theoretical exam होगा mcqs इसमें आएंगे सारे के सारे multiple choice question आएंगे इसमें इसके बाद में ये computer best online exam होगा और ये centralized exam होगा centralized का मतलब जैसे neat का एक ही paper आता है पूरे ओला और इंडिया में इसी प्रकार से next one का exam भी centralized होगा एक common exam होगा नीट की तरह ही next one का paper आएगा और वो सभी student को देना होगा वो सभी student को pass करना होगा अब ये university level का नहीं है ये centralized common exam होगा next one इसके बाद में इसमें 6 subject का exam होगा और जिन students ने MBBS third year और final year complete कर लिया है उनका ये 6 exams यनि की 6 subject का exam होगा इसमें 3 men subject होगे medicine, surgery और OBG इसके बाद में 3 इसमें sub subject होगे PDA, OT और opthal तो ये 6 subject का exam होगा और जिन students ने ये complete कर लिया है MBBS final year वो इसके लिए eligible है वो ये exam दे सकते हैं इसके हम बाकी condition देख लेते हैं तो बाकी condition ये है कि इसमें जो MBBS का third year का part two यनि कि इसमें 2 part है, final year में part one और part two है, ये part two complete करने के बाद में ये exam आप दे सकते हैं इसके बाद में next two की condition ये है कि next two में practical और clinical यनि वाईवा exam होगा ये theoretical exam नहीं होगा और next two exam internship के बाद में होगा मैं आपको यहां बता दूँ कि जो next one होगा वो internship से पहले होगा और next two exam होगा वो internship के बाद में होगा next step two में seven subjects आएंगे उसमें medicine, surgery, opg, pedia और ot, opthol और इसमें ortho, pmr भी इसमें सामिल है ये practical होगा इनका next two के लिए तो ये next one और next two की condition होगी इसमें अब next two के score की बात करें हम next के score की बात करें तो जो next one का score होगा यानि कि आपके mbbs complete होने के बाद में next one होगा उसका जो score होगा उसी score के base पर आपको pg में admission मिलेगा और वही score पर आपको internship करने का मोका मिलेगा अगर आप उसमें pass होते हैं तो इसमें pass के लिए आपको यहां पर 50% marks लाने होंगे यानि कि जो भी exam होगा 6 paper का उसके अंदर 50% आपको pass के लिए marks जरूरी है और इसके बाद में आपको 50% के बाद जो score होगा आपका जो pg के लिए score माना जाएगा उसमें merit के according आपका selection होगा pg में तो ये condition हो गई next one की score के लिए जो next two का exam होगा वो next two का exam यानि next step two होगा वो सिरब passing के लिए ही होगा और वो जो test लिया जाएगा वो university दोवारा ही लिया जाएगा यानि कि concerned university दोवारा next two का exam लिया जाएगा लेकिन next one जो exam होगा वो common exam होगा इसमें इसके लिए eligibility के लिए मैंने आपको बता दिया है कि इसमें next one होगा वो PG के लिए होगा और जो next two होगा वो internship करने के बाद में इसमें सरफ आपको pass करना है उसके बाद में आपको license मिल जाएगा इसके बाद में इस score को कहां कहां utilize कर सकते हैं तो इसको लिए central government, state government utilize कर सकते हैं private bodies है वो भी private institution है वो भी इस score को utilize कर सकते हैं किसके लिए कर सकते हैं employment के लिए यानि की service के लिए recruitment के लिए कर सकते हैं scholarship के लिए कर सकते हैं तो ये इसके लिए इस score को utilize कर सकते हैं इसमें अब first one जो next one है इसके बारे में information इसमें दी गई है वो आप यहां देख रहे हैं इसमें कौन-कौन से subject का क्या-क्या गी यानि कि 65% problem solving analytic skill type के question रहेंगे इसमें और इसमें 10% recall type के question रहेंगे तो इस परकार से इसके question रहेंगे next one में अब next one जो exam है इसका paper का अगर हम distribution देखते हैं तो पूरे 6 subject इसमें आएंगे इसमें जो मैंने बताया आपको 3 men subject हैं और 3 इसमें हैं सब subject हैं अब इसमें जो 10% weightage होगा इसमें सभी subject में वो 10% होगा physiology, biochemistry और microbiology ये first year के subject हैं उनका होगा इसके साथ में pathology, pharma और इसमें microbiology है ये जो second year के paper हैं इनका होगा और इसके बाद में इसमें जो forensic medicine का भी इसमें 10% रहेगा इसके बाद में 10% community medicine का रहेगा जो third year में होता है public health और community medicine का रहेगा तो इस परकार से ये सभी subject का इसमें weightage में 10% in दो subject का होगा अब इसमें एक बार इसका ये time wise schedule देख लेते हैं तो medicine के लिए 120 items के लिए 3 hours का duration रहेगा इसमें surgery के लिए 3 hours का रहेगा और वो busy के लिए 3 hours का रहेगा इसमें जो pedia और ot और orthol है इसके लिए 10 hours का रहेगा यानि 60-60 items रहेगे ये subject होगे तीनो subject अब इसके अंदर exam का duration देख लेते हैं exam का जो paper रहेगा schedule रहेगा वो किस प्रकार से रहेगा तो first day medicine रहेगा 3 hours का paper रहेगा उसमें first में medicine का 3 hours का paper रहेगा next one के लिए उसके बाद में 2 hours का break रहेगा माल लो अगर 10 बजे class ये test शुरू होता है तो एक बजे तक medicine का test होगा उसके बाद में 3 बजे तक break होगा मैं आपको ये example के लिए बता रहेगा और फिर 3 से साड़े 4 बजे तक ये होगा paper PDA का तो इस परकार से डेट घंटे का PDA का paper होगा इसके बाद में दूसरे दिन rest रहेगा next day को कोई exam नहीं होगा third day को सरजरी का exam होगा उसमें भी 3 hours का exam रहेगा 2 hours break रहेगा और फिर OT का exam रहेगा 1 and half hours का इसी परकार से OBG का 3 hours का रहेगा 2 hours break रहेगा बीच में और अप्थाल का रहेगा 1.5 hours यानि कि डेड़ गंटे का ये exam होगा अप्थाल का तो इस परकार से ये exam रहेगा next one का इसी परकार से next two का schedule दिया गया है इसमें इसमें भी 7 subject आएंगे और 7 subject में इसमें जो PMR का subject है वो एक और add कर दिया है लेकिन जो next two रहेगा वो सिरफ pass और fail के लिए रहेगा और ये जो exam रहेगा वो exam clinical और practical बेस पर रहेगा यानि वाइवा रहेगा practical रहेगा इसमें एक बा conduct होगा second week December में और इसमें इसके बाद में उसका result second week January में आ जाएगा next two का अभी supplementary exam होगा अब मैं आपको यहाँ पर एक चीज और बता देता हूँ कि ये जो next one है ये साल में एक ही बार conduct होगा next two भी साल में एक ही बार conduct होगा अगर जो student next one में पास नहीं होता है तो वो supplementary exam देखे पास हो सकता है इसी परकार से next two भी एक ही बार होगा और उसमें भी अगर कोई student पास नहीं होता है तो वो supplementary exam देखे पास हो सकता है जो next one exam है इसरफ score के लिए होता है वो भी unlimited है आप कितनी भी बार दे सकते हैं score को improvement करने के लिए दे सकते हैं जैसे माल लोग किसी student का PGM नहीं होता है तो वो अपना score कितनी भी बार improvement कर सकता है उसके लिए कोई limit नहीं है लेकिन जो next two का exam है वह भी unlimited है उसमें भी आप कितनी भी बार exam दे सकते हैं जो internship के बाद में लागू होता है तो यह जो supplementary का exam है इसका भी date notified नहीं किया है कि यह कब होगा इसके बाद में आपकी जो third MBBS और final MBBS के बाद में practical और clinical University exam होगा वो first week जनवरी में होगा यानि पहले next one होगा उसके बाद में आपकी जो University के practical और clinical exam होंगे वो january first week में होंगे और fourth week जनवरी में उनका result आजाएगा अब यह दोनों exam होने के बाद पहले next one होगा और फिर third year का जो final year का practical और clinical निगल इंट्रियस्टी एक्जाम है वो होने के बाद इंटरंसिप होगा इनमें जो स्टुडेंट पास होगा और इंटरंसिप फर्स्ट परवरी से स्टाट ओ जाएगा और येट्टि ऐर की 28 परवरी तक वो रहेगा internship इसके बाद में next two होगा फिर वो second week मार्स में होगा और first week अप्रेल में उसका result आ जाएगा इसके बाद उसका supplementary exam होगा उसका date भी अभी notify नहीं किया है और इसके बाद में post grains weight के लिए admission यह पीजी के लिए जो admission होंगे वो next one K score पर होंगे वो माई जोन में होंगे और 30 जोन तक यह complete हो जाएंगे और first July से जो PG की class हैं वो start हो जाएंगी तो यह condition रही next test की next exam की अब मैं last में आपको एक summary बता देता हूँ कि किस परकार से यह exam होगा और इसमें क्या-क्या करना होगा तो जिन candidates का मानलो इसी साल admission हो गया है इस साल 2022 में admission हो गया है तो उनका next exam 2027 के निरवाई लगेगा मैं आपको ऐसे calculate करके बता रहा हूँ साड़े 4 साल बाद में उनका next exam लगेगा तो MBBS का जैसे उनका final year खतम हो जाएगा final year खतम होने के बाद में next one का exam लगेगा वो centralized exam होगा यानि कि उसमें एक की paper आएगा पूरे और all India के लिए और इसमें जो इंडिया से MBBS कर रहे हैं ओनी student के लिए भी लागू है और जो abroad से MBBS कर रहे हैं ओनी student के लिए भी लागू है next one exam ये next one exam में 50% scoring होगा सब्जेक्ट का exam होगा theoretical exam होगा सारे MCQ जाएंगे computer based online exam होगा इसके बाद में ये exam pass करने के लिए यानि कि 50% अगर आपका score आ जाता है इसके बाद आपका जो university का practical exam है वो exam होगा practical का जिसमें clinical और practical exam होगा वो exam में pass करने के बाद आपका internship सुरू हो जाएगा इसके लिए आपको दोनों में 50-50% marks सिये यानि कि जो practical है उसमें भी 50% marks और जो next one है उसमें भी 50% marks अब next one का जो score है वो PG की counseling के काम भी आएगा यानि कि PG में admission के लिए भी next one का score ही काम में आएगा तो ये next one आपका complete हो गया clear कर लिया उसके बाद आपकी फरवरी में internship सुरू हो जाएगी फरवरी में internship सुरू हो जाएगी तो एक साल आप internship करेंगे और एक साल internship करने के बाद में जैसे internship खतम हो जाएगी next two का exam देना होगा वो सिरफ आपको pass ही करना है और वो exam होगा seven subjects का और उन seven subjects में तीन major subject, तीन sub subject और एक PMR का subject रहेगा और वो आपको सिरफ pass ही करना है, pass करने के बाद में आपको internship complete होने के बाद ये test pass करने के बाद आपको license मिल जाएगा, उसके बाद आप इंडिया में कहीं भी practice कर सकते हैं, तो ये rules है next one और next two के, इसके ब next one देते जाओ, अपना score implement करते जाओ, और पीजी में जहां भी आपका selection होता है, वहाँ PG कर लो, या फिर आप SR ship, JR ship करके, अपना future secure कर सकते हैं, तो ये मैंने आपको सारी condition बता दी है, वीडियो अच्छा लगता है, इसको like करें, अपने दोस्तों में भी share करें, और चैनल को अगर आपने अभी तक subscribe नहीं किया है, तो चैनल को subscribe अवसे करें, क्योंकि इस परकार की information हम लेके आते रहें, इस परकार की information ही नहीं, हम आपके लिए need 23 के लिए सारी information लेके आएंगे, और counseling admission तक आपके साथ रहेंगे, तो मिलेंगे नई जानकारी के साथ नए वीडियो मे तब तक मैं हरसा ही चोपड़ा आप से लेता हूँ विदा जैहन